सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आरक्षण में वर्गीकरण का जो फैसला दिया गया था उसे हरियाणा सरकार की तरफ से लागू कर दिया गया और आज इस फैसले पर हरियाणा के मुख्यमंत्री से मुलाकात की गई। हरियाणा के कैबिनेट मंत्री कृष्ण बेदी थे और इस दौरान डीएससी समाज के अलग-अलग नेता भी इस दौरान मौजूद थे। हमारे साथ हरियाणा के कैबिनेट मंत्री कृष्ण बेदी जी हैं। सर, काफी अहम फैसला हरियाणा सरकार ने लिया था, कितना महत्वपूर्ण ये फैसला पूरे हरियाणा के जो डीएससी समाज है उसके लिए?
देखिए, ये जो फैसला लिया बड़ा ऐतिहासिक फैसला है और वर्षों वर्षों तक नायब सैनी जी के उनकी टीम को लोग याद करेंगे। एक ऐसे वंचित, शोषित, पीड़ित जो हर प्रकार से शैक्षणिक तौर पर भी, जो रोजगार के मामले में भी, हर मामले में जो समाज पिछड़ा था उनको ताकत देने के लिए बहुत लंबे समय से हमारा समाज लड़ाई लड़ रहा था और उस लड़ाई लड़ते लड़ते हमारी तीन पीढ़ियां चली गई दुनिया से, परंतु उस पर निर्णय सर्वोच्च न्यायालय ने, हमारी पार्टी ने, हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने 18 अक्टूबर 2024 में लिया। जो वादा किया था कि सर्वोच्च न्यायालय का जो फैसला है हरियाणा सरकार उसको इम्प्लीमेंट करेगी, उस पर सारी काम हमने शुरू कर दिया था, परंतु उसी दौरान चुनाव आचार संहिता लग गई, वो निर्णय हम इम्प्लीमेंट नहीं कर सके। परंतु चुनाव के दौरान डीएससी वर्ग के लोगों को मुख्यमंत्री जी ने वादा किया था कि मैं पहली कलम से आप लोगों को वर्गीकरण रिजर्वेशन में हिस्सेदारी देने का काम करूंगा। 18 तारीख को हमारी पहली कैबिनेट की मीटिंग हुई। जो वर्षों वर्षों का संघर्ष था लोगों का, पहली कलम से मुख्यमंत्री जी ने आरक्षण में आरक्षण डीएससी वर्ग को देकर उन मुरझाए हुए चेहरों पर खुशी लाने का काम किया। उन वर्ग के लोगों को ये विश्वास दिलाया कि ये नायब जी की सरकार आप सभी के हित की सरकार है और ऐसा ऐतिहासिक फैसला करके मुख्यमंत्री जी ने पूरे हरियाणा प्रदेश के डीएससी वर्ग का मन जीतने का काम किया। मैं आपके माध्यम से मुख्यमंत्री जी का हम कोटि कोटि आभार प्रकट करते हैं और वर्षों वर्षों तक नायब सिंह सैनी जी के इस ऐतिहासिक और साहसिक फैसले को हम सिर आंखों पर रखने का काम करेंगे। जब वो आज डेपुटेशन मिलने के लिए गया तो उन लोगों ने मुख्यमंत्री जी को विश्वास दिलाया कि 2029 नहीं, 2034 नहीं, 2039 भी नहीं और 2044 भी नहीं, हम 47 में भी बीजेपी की सरकार को लाना चाहेंगे। ये इस लोगों का विश्वास है और ऐसा ऐतिहासिक फैसला करके जो हमारा अंत्योदय का जो फैसला है, जो अंतिम पायदान पर जो व्यक्ति खड़ा है उसका किस प्रकार से उदय किया जा सके, उसको किस प्रकार से समाज की मुख्य धारा में लाया जाए, ये ये डिसीजन उस फैसले की और उस अंत्योदय की फिलोसफी को साक्षात करने का काम करता है।